लेकिन उससे पहले देखिए, रामलला की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर देश भर में उत्साह तो है ही, लेकिन अभी एक मूर्ति की तस्वीर जो है, रामलला की मूर्ति की तस्वीर जो सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रही है, उसकी चर्चा भी काफी हो रही है, इसको लेकर कई कयास भी लगाए जा रहे हैं। लेकिन इन चर्चाओं पर विराम लगाया है, किसने लगाया है? मूर्ति चयन टीम के सदस्य हैं परमानंद महाराज। उन्होंने क्या कुछ जानकारी दी, इस पर बात की हमारे सहयोगी अंकित गुप्ता ने, उनसे सुनवा देते हैं पहले आपको।
परमानंद जी महाराज जो कि तीर्थ क्षेत्र है उसके ट्रस्टी हैं। महाराज जी, तीन मूर्तियां हैं ये जो हमने आपको भी दिखा रहे हैं, इनमें से असली कौन सी है, किसकी जो है प्राण प्रतिष्ठा होगी?
ये जो धनुष बाण लिए हैं ये जो धनुष बाण लिए हैं, इस मूर्ति की प्रतिष्ठा हो रही है।
जी,
और इन्होंने बनाने में जैसे कोई व्रत करता है, स्नान करके उपवास करके मूर्ति बनाई है, तो इसको पूरे अनुष्ठान से बनाई, इसी की प्रतिष्ठा होनी।
जी। तो आप ये कह रहे हैं कि जो जितनी तमाम तस्वीरें चल रही हैं उसमें से ये जो तस्वीर है, क्योंकि तीन मूर्तियां बनाई गई थी, है ना?
हाँ हाँ हाँ।
तीन मूर्तियां बनाई गई थी, लेकिन इस मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा होगी।
हाँ हाँ। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
तो देखिए, ABP NEWS पर पहले हम आपको जो है परमानंद जी के आ, के बयान के आधार पर दी गई जानकारी के आधार पर ये जो कंफर्म कर रहे हैं, परमानंद जी के मुताबिक तीन मूर्तियां थी, उसमें से ये वो मूर्ति है जिसकी प्राण प्रतिष्ठा करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। क्योंकि बहुत सारी जो है मूर्तियां सामने आ रही हैं, उनकी तस्वीरें वायरल हो रही हैं, लेकिन परमानंद जी, जी महाराज ने कंफर्म किया है, क्योंकि ट्रस्टी हैं, इन्होंने वो मूर्ति देखी हुई है। बाईस तारीख को प्राण प्रतिष्ठा होगी, लेकिन बहुत सारे लोग सवाल ये उठा रहे हैं कि अभी जो रामलला विराजमान है फिर उनका क्या होगा?
वो भी वहाँ विराजमान रहेंगे, नई की प्रतिष्ठा होगी। क्योंकि हमने सारा आंदोलन रामलला जी के बल पर ही किया है और उन्हीं के कारण ये हमें जगह प्राप्त हुई है, इसलिए वो तो रहेंगे ही,
वो रहेंगे। तो जहां पर ये वाली मूर्ति जो अभी हमने अपने दर्शकों को दिखाई, जिसको आपने बताया कि जिसका चयन चयन किया गया है, इस मूर्ति के साथ में अभी जो मौजूदा रामलला विराजमान है उनकी भी प्रतिमाएं साथ
वहीं रहेगी। पर प्रतिष्ठा जो नई है, चूंकि आकार बड़ा चाहिए, उम्र तो वही है छोटी, लेकिन आकार बड़ा है।
जी, लेकिन उम्र के लिए भी कहा जा रहा है कि यह तो जो है चार पांच साल के जो है बच्चे की जो है प्रतिमा लग रही है।
हाँ, यही यही कहा गया था कि रामलला की ही छोटी उम्र की बननी चाहिए, आकार बड़ा होगा लेकिन जो दिखना चाहिए वो बाल दिखना चाहिए।
जी, जी।
तो अफवाहों पर ध्यान मत दीजिए, सच खबर देखिए, प्रमाणिक खबरें देखिए ABP NEWS पर। ये हमने आपको रिपोर्ट दिखाई, इसके जरिए आप समझ गए होंगे कि आखिर ये जो अफवाह फैलाई जा रही है उसका सच है क्या।
ABP NEWS आपको रखे आगे।